एए बी टेक में स्वागते दोसों आप सभी का दोसों आज किस वीडियों कपेर करते हैं दो बट्स की बारे में जिसमें से पहला पर सोगता है बोट का बोट एर डॉप एटम 81 वहीं दूसा पर सोगता है नौइस का नौइस एयर बड्स टू इन दोनों पर सो कंपेर कर लेते और आपको बता है तो कौन सा ज्यादा बैठरी बड्स हो जाने वाला आपके लिए साथ में दोनों ही बड्स के बारे में कैस इन दोनों ही बड्स के डिजाइन आपको हाफ इन इयर बड्स मिल जाएंगे दोनों में आपको कोई भी इयर टेफ्स नहीं मिलता है अब भी दुस्ते हैं पर करते हैं इस पेस्ट केसं को लेकर करके आपको बोर्ट एर्डॉप एटम 81 में आपको 50 आर का प्लेबेक टाइमिंग साथ में टाइप सी का पोर्ट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट फास्ट मिनट चार्ज करने बाद आप 60 मिनट का प्लेबेक टाइमिंग एक्स्पिरियंस कर पाऊगे वहीं दोस्तों बात करते हैं नौइज एर बड्स टू की यहां पर आपको 40 आर का मासी प्लेबेक टाइमिंग साथ में टाइप सी का पोर आपको नौइज एर बड्स टू में भी आपको एंसी विद्वाड माइक का सपोर्ट मिल जाता है बात करते ड्राइवर साइज को लेकर के आपको बोर्ट एर डॉफ एटा में टीवन एंड आपको नौइज एर बड्स टू दोनों में आपको 13 इमें का एक सिमिलर सा अब को मिलने वाला गेमिंग में आपको थोड़ा लेक्षटर कम ही देखने को मिलेगा महीं आपको कोई भी लोड लेटेंश इमूट का फीचर समी मिलता है यह एर बड्स के साथ दोनों ही बड्स में आपको ब्लूटूफ वजन 5.3 मिल जाने वाला है वाइस असिस्टेंट का भी फीचर मिल जाएगा अभी दोस्ते आप बात कलते प्राइस पांड के बारे में आपको बोर्ट एर्डॉफ एटम एटीवन की प्राइस पांड है थर्टीन हंडर लुपीज इसको आप एमेजों से चिक आउट कर सकते हैं वहीं बात करते हैं इसकी एटम एटीवन में आपको ज्यादा फीचर दे रखें वहाँ पर लोट इसकी प्राइस पांड भी कम है तो आप बोट एटम एटीवन को परचेश कर सकते हैं ऐसा इसा डीटिल कंप्रीजन बोट एड़ एटम एटीवन वसिज आइस एरबट टू की बारे में अगर आपको को पसंद आई तो लाइक और शेयर करना मत भूले का चैनल पर ने हैं पहली पार फिस्ट करें तो लोको सब्सक्राइब करके नोटिकेशन में लाइकन भी प्रेस करें दीजेगा क्योंकि दोस्तों में पर ऐसे कंप्रीजन अन्बोक्सिंग डिवीज और टेक्निव भी आप